सो गाइस अगर आप 15-20,000 के रेंज में कोई नन चानिस स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आपके लिए Samsung Galaxy M31S एक बेस्ट जोईस हो सकती है क्योंकि फ्रेंट्स इसके अंदर कई amazing features और कमाल के specifications हमें देखने को मिलते हैं और आपको बता दे कि यह phone Samsung Galaxy M31 का successor होगा यह जो Samsung Galaxy M31 launch हुआ था फ्रेंट्स किया काफी अच्छे price में हमें देखने को मिला था तो फ्रेंट्स अब इसी का successor यह Samsung Galaxy M31S बहुत जल्द इंडियन मार्केट में लुच होने वाला है और Samsung Galaxy M31 से काफी ज्यादा improvement देखने को मिलेगी इसके almost सारे specifications confirm हो चुके हैं जो आज की इस वीडियो में हम जाने वाले हैं वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि यह वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है और फ्रेंट्स वीडियो पसंद आया तो जूर किजेगा और इसी तरह के लिए हमारे चैनल को भी जिरू सब्सक्राइब कर लेज़ेगा तो चैले वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे फोले फ्रेंट्स फॉन की डिस्पले के बात करते हैं तो इस самsung galaxy m 31s में काफी कमाल की डिस्पले देखने को मिलने वाली है इस बाइगा इस बाइख दिस्पले में आपको काफी ज़्यादा इंप्रोमेंट देखने को मिलने वाली है आपको बता दें Samsung Galaxy M31s के display आपको Infinix AUG के DIN में देखने को मिलने वाला है इसकी display में आपको in display fingerprint sensor भी देखने को मिल जाएगा आपको बता दें Samsung Galaxy M31 और बाकी Samsung के smartphone में आपको पीछे के side rear fingerprint sensor देखने को मिलता था लेकिन इस बार Samsung अपने display में काफी ज़्यादा implement की है क्योंकि Samsung Galaxy M31s में आपको in display fingerprint sensor देखने को मिलने वाला है अब इस smartphone के processor की बात करते हैं तो इसमें आपको Samsung Exynos 9611 का processor देखने को मिलने वाला है देखा जातों फ्रेंड्स यह Samsung का काफी old version हो चुका है इसमें मेरे opinion से इसमें आपको Snapdragon का कोई एक processor देना चाहिए था लेकिन फ्रेंड्स इसमें आपको Samsung का Exynos 9611 का processor देखने को मिलेगा अब दोस्तों Samsung Galaxy M31s के camera की बात करते हैं तो इसमें आपको 64 Megapixel का code camera का setup देखने को मिलने वाला है आपको बता दे कि यह 64 Megapixel का main camera होगा इसके साथ हमें 12 Megapixel Ultra Wide Angle Lens, 5 Megapixel Telephoto Lens और 5 Megapixel Depth Sensor के साथ हमें देखने को मिल जाता है इस बाद Samsung में camera के उपर काफी ज़्यादा improvement की है क्योंकि फ्रेंड्स इसमें आपको 64 Megapixel के साथ काफी अच्छी quality के photo और video capture कर सकते हैं इसमें आपको OneSort का भी support मिलता है जो Samsung के कई costly smartphone में देखने को मिलते हैं इसे friends आप एक ही click में कई सारे image को capture कर सकते हैं और उस image में से कोई अच्छा सा image आप रख सकते हैं इस बाद Samsung Galaxy M31S में काफी camera को लेकर काफी ज़्यादा improvement देखने को मिलने वाली है आप इस phone के selfie camera के बात करते हैं तो इसमें आपको 32 MP का selfie camera देखने को मिलता है जो काफी सारे features और mode के साथ हमें देखने को मिल जाते हैं आप इस phone के battery के भी support के बात करते हैं तो इस बाद Samsung के तरफ से काफी बड़ी बड़ी देखने को मिलने वाली है आपको बता दे कि Samsung Galaxy M31S में आपको 6000 mAh की बड़ी बड़ी देखने को मिलती है जो 25W के fast charging support के साथ आता है आपको बता दे friends कि Samsung Galaxy M31 में भी आपको 6000 mAh की बड़ी बड़ी देखने को मिलती थी लेकिन इसमें आपको charging speed में काफी ज़्यादा improvement देखने को मिलने वाली है आप इसलिए live event होने वाला है और यह फोन आपको दो वेरेंट में देखने को मिलेगा चेह जीवी रेम और 108 जीवी स्टोरेज और 8GB रेम 256GB स्टोरेज के साथ इस फोन की expected price आपको 20,000 से starting होने वाली है तो अगर आप नंचानिय स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो 20,000 के starting price में यह Samsung Galaxy M31S आपके लिए better choice हो सकती है आपको पसंद आए होगी अगर वीडियों पसंद तो लाज जूर कीजिएगा और इसी तरह के रिलिटर अपडेट के हमारे चैनल को जिए सब्सक्राइब कर लिए तो अगली वीडियों में तब तक के लिए बाहरें टेक के लिए